सीहोर के जिला अस्पताल में जिला प्रशासन की नाक के नीचे जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के नाम पर रिश्वत का खेल चल रहा है। जिला अस्पताल में जन्म प्रमाण पत्र के नाम पर 300-300 रुपए वसूले जा रहे हैं। आलम यह है कि अगर कोई हितग्राही प्रमाण पत्र बनाने वाले कर्मचारी को पैसे ना दे तो उससे कई दिनों तक अस्पताल के चक्कर लगवाए जाते हैं। दरअसल इछावर ब्रजेश नगर निवासी गणेश मेवाड़ा अपनी बेटी के जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कई दिनों से जिला अस्पताल में चक्कर काट रहे थे, लेकिन हर बार गणेश को किसी कागज की कमी का हवाला देकर बिना जन्म प्रमाण पत्र के ही अपने घर लौटा दिया जाता था। फिर गणेश को अस्पताल के कर्मचारी ने बताया, जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के लिए यहाँ पैसे लगते हैं। पैसे के लेन देन का वीडियो गणेश ने अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लिया। ये वीडियो में आप साफ साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से जन्म प्रमाण पत्र के नाम से खुलेआम रिश्वत ली जा रही है। जब मामला अस्पताल के सिविल सर्जन प्रवीण गुप्ता के सामने आया तो मामले पर सिविल सर्जन ने अपना पल्ला झाड़ते हुए कहा कि ये पैसे लेने देने वाले कर्मचारी प्राइवेट कंपनी विजन की ओर से रखे गए हैं, इन पर शीघ्र कार्रवाई की जाएगी। पिछले कई दिनों से कई बार शहरवासियों ने ज्ञापन के द्वारा जिला अस्पताल की अव्यवस्थाओं से सीहोर के जिला कलेक्टर और मुख्य चिकित्सा अधिकारी को अवगत भी कराया, परंतु जिला प्रशासन द्वारा अस्पताल के मामलों को गंभीरता से नहीं लिया गया। जन्म एवं मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए रिश्वत का खेल कई दिनों से जारी था, जिसकी भनक जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के आला अधिकारियों को नहीं लगना भी कई प्रकार के सवालों को खड़ा करती है।
15-20 दिन से अस्पताल का चक्कर लगा रहा हूँ प्रमाण पत्र के लिए, जन्म प्रमाण पत्र के लिए। बेटी हुई मेरे बेटी के लिए यहाँ की जगह चक्कर लगा रहा हूँ। चिकित्सालय, जिला चिकित्सालय अस्पताल पे चक्कर काट रहा हूँ। यहाँ पर आया था तो 15-20 दिन से आ रहा हूँ, डेली आ रहा हूँ। तो उसमें ये बोल रहे हैं कि ये लाओ वो लाओ, ये होगा नहीं होगा। फिर बाद में मैं गया, मैंने कि बोलो आपको क्या है, तो ये बोला आपके पैसे लगेंगे, हम सब कुछ कर देंगे।
देखिए, ये आज ही मेरे संज्ञान में ये बात आई है, जिसमें कि ये पता चला है कि ये वहाँ के ऑपरेटर जो है पैसा ले रहे हैं। और यहाँ पर इस अस्पताल में हर तरह की सेवा निःशुल्क है। जिन सेवाओं के लिए कोई भी चार्ज लगता है वो सबको पता है, जैसे एक्सरे, डिजिटल एक्सरे या सीटी स्कैन में जो भी चार्जेस हैं वो वहाँ पर डिस्प्ले हैं।